हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सब कैसे हो? I hope आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, आज हम ये सिफोन की साड़ी का reuse करेंगे। इसका कपड़ा बहुत ही सॉफ्ट है, पतला है और गर्मियों में अगर आप इसका कुछ बनाते हैं बच्चों के लिए तो ये बहुत ही अच्छा है। और इस तरीके की सिफोन के कपड़े की जो कुछ भी कपड़े होते हैं वो बहुत ही महंगे होते हैं। तो सबसे पहले मैंने क्या किया है, अस्तर कट कर लिया है और नीचे मैंने फोल्ड कर लिया है। और इसका नाप है, देखिए यहाँ से इसका 17 इंचेस है और यहाँ से है यहाँ 26 इंचेस। अब देखिए जो मैंने आपको साड़ी बताई थी उसको भी मैंने दो पार्ट में डिवाइड करके कट किया है। आपको जितना भी लंबाई रखनी है उतने हिसाब से, जितना घेरा बढ़ाना उस हिसाब से आप कट कर लीजिए आप अपने हिसाब से। देखिए ये मैंने अपने तरीके से इतनी कट की है। जो अस्तर है उससे मैंने थोड़ी बड़ी कट की है। आप अस्तर के नाप से भी कट कर सकती हैं और फिर प्लेटें ले सकती हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे चुन्नटें ले लेंगे इस तरीके से। देखिए अस्तर को साथ में चुन्नट लेनी है और कहाँ थोड़ी थोड़ी जगह पे हमें साड़ी को भी इस तरीके से चुन्नटें ले लेनी है, क्योंकि साड़ी हमने ज़्यादा कट की है। तो देखिए इस तरीके से मैंने ये चुन्नटें लेके रेडी कर लिया है दोनों पार्ट को। अब हमें ऐसा पार्ट लेना है, ये देखिए दो पार्ट हमें ऐसे लेने हैं और इसका नाप यहाँ से 14 इंचेस है और यहाँ से है ये 7 इंचेस। अब ये जो हमने रेडी किया था ना, उसे हमें यहाँ पे ऐसे उल्टा रखना है और सिलाई कर लेनी है। इस तरीके से हमें सिलाई करनी है। सिलाई हमारी हो गई है। देखिए अब हमें दूसरा पार्ट लेना है जो हमने रेडी कर लिया है। देखिए उसी तरीके से हमने रेडी किया। अब साइड में हमें यहाँ पे सिलाई करनी है। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक हमें सिलाई करनी है। तो यहाँ पे देखिए दोनों साइड हमने सिलाई कर ली है। अब इसे हमें सीधा कर लेना है। अब देखिए आप इस तरीके से फ्रॉक भी बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम स्कर्ट बना रहे हैं। तो अब हम लेंगे इलास्टिक। तो इलास्टिक का नाप आपको कैसे लेना है, तो आप अपनी बेबी की जो कमर है उसका नाप ले, उससे 1 इंचेस कम रखें और इसका नाप है 20 इंचेस और इसे हमें ऐसे जोड़ के सिलाई कर लेनी है। सिलाई हो गई है। अब हम इसे ऐसे रखना है, देखिए यहाँ पे, और ऐसे फोल्ड करना है। ये देखिए यहाँ पे हमें ऐसे फोल्ड कर लेना है और फिर यहाँ पे सिलाई कर लेनी है पूरे राउंड में हमें इलास्टिक को खींचते हुए। और इलास्टिक हमारी मुड़े ना, इसलिए ऐसे सेंटर में भी हमें इलास्टिक पे सिलाई कर लेनी है। देखिए यहाँ पे आप, तो ये हमारी स्कर्ट रेडी हो गई है। देखिए कितनी प्यारी और ब्यूटीफुल लग रही है, बहुत ही अच्छी। नीचे की लेस भी बहुत ही सुंदर लग रही है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। मिलते हैं ऐसे नए आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।